नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं Parvesh Sangwan आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में आ, मैं आप सभी के लिए एक अच्छी इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूं। हाल ही में हमारा ग्राम सचिव का जो एग्ज़ाम हुआ था वो रद्द हो चुका है, तो उसको लेकर हमारे HSSC के चेयरमैन भारत भूषण भारती जी ने एक बयान जारी किया है कि अब इसका दोबारा एग्ज़ाम कब लिया जाएगा और कौन-कौन बच्चे इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहें। अभी हम स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो को। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि प्रदेश में 9-10 जनवरी को हुई ग्राम सचिव भर्ती परीक्षा हिसार, पानीपत, जींद, सिरसा में आंसर की मिलने के बाद जांच में जुटी पुलिस। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा और आप सभी को पता भी चल चुका होगा कि ग्राम सचिव की जो परीक्षा थी वो रद्द हो चुकी है। ठीक है, ज़्यादा हम इसके अंदर डिस्कस नहीं करेंगे। जो हमारे मेन, जो हमारे काम की बात है, सिर्फ वहाँ पर हम फोकस करने वाले हैं। वैसे 40 से ज़्यादा लोगों को अरेस्ट किया जा चुका है। ठीक है, अभी जो मेन ध्यान देने वाली जो बात है वो दोस्तों यहाँ पर है कि नए सिरे से दोबारा जारी होगा परीक्षा का शेड्यूल। तो ये सभी के लिए अच्छी बात है। सबसे पहले एक तो मैं हमारे जो चेयरमैन हैं भारत भूषण भारती जी को धन्यवाद करना चाहता हूँ, क्योंकि अगर ये भर्ती कैंसिल नहीं होती, अगर ये परीक्षा कैंसिल नहीं होती तो जो पढ़ने वाले जो साथी है ना, उनका बहुत बड़ा लॉस था इसके अंदर, क्योंकि कट ऑफ हाई जाती, पेपर लीक हो चुका था और उसमें जो पढ़ने वाले बच्चे हैं ना, उनका हौसला टूट जाता, भरोसा उठ जाता एग्जाम से। तो दोस्तों, जो भी हमारे साथी है ना, जिन्होंने तैयारी की थी और अच्छे से एग्जाम दिया था, तो उनको यही बात मैं कहना चाहता हूँ इसके अंदर कि वो है ना, दोबारा से लग जाओ भाई उसी हौसले के साथ, और अब तो मैं ये कहूँगा दुगने हौसले के साथ, क्योंकि उनको है ना दोबारा से एक मौका मिला है। जो भी, जैसा कि हम जब क्रिकेट का मैच होता है ना और उसके अंदर अंपायर से गलती से आउट दे दिया जाता है मान लिया किसी को, तो एक डीआरएस एक ऐसी चीज़ है जो हर खिलाड़ी ले सकता है। हर टीम को चांस दिया था डीआरएस का, तो डीआरएस लेकर वो दोबारा से देख सकता है कि वो आउट था या नहीं था। तो ये आप ये सोच सकते हो कि ये जो परीक्षा रद्द हुई है ना दोस्तों, तो ये पढ़ने वाले बच्चों के लिए एक डीआरएस का काम करने वाला है भाई। ठीक है, तो इनको ना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि दोबारा पेपर देना पड़ेगा। अरे भाई, एक चांस जाने से अच्छा है दोबारा पेपर दे दो, वो सबसे बढ़िया चीज़ है। जिन्होंने धांधली की है ना, उनके लिए बहुत अच्छा ये तमाचा है। तो ना आप लोगों को बिल्कुल भी निराश होने की, हताश होने की जरूरत नहीं है। अपनी तैयारी को दोबारा से दिन दोगुनी रात चौगुनी शुरू कर दो भाई, बिना कुछ सोचे समझे। और अब ये भी मत सोचना कि पंद्रह दिन में महीने कभी भी हो एग्जाम। देखो, ये चीज़ तो भारत भूषण भारती जी ने बोल दिया है कि नए सिरे से शेड्यूल को जारी किया जाएगा भाई। हाँ, ये नहीं बताया कि कब होगा, हो सकता है भाई फरवरी में तो मुश्किल है, क्योंकि फरवरी में तो पंचायत के इलेक्शन होने वाले हैं। दो तारीख से अपने आचार संहिता भी लग जाएगी और 24 फरवरी से पहले भी इलेक्शन हो जाएगा, ये भी न्यूज़ आ चुकी है। तो आप ये समझो, और मार्च के अंदर आपका हरियाणा पुलिस का एग्जाम है, तो आप ये समझो अप्रैल और मई के अंदर पूरे पूरे चांस हैं ग्राम सचिव के पेपर का होने का। लेकिन कोई बात नहीं, जब भी हो अपनी तैयारी को लग जाओ भाई। जो पढ़ने वाले बच्चे उनको ये भी पता चला गया। अभी जो नौ दस तारीख को जो जनवरी में एग्जाम हुआ था ना, वो आप है ना एक प्रैक्टिस सेट की तरह लीजिए, आपको ये पता चल गया भाई कि किस प्रकार से पेपर आने वाला है। जो पंचायती जहाँ पर आपकी चूक रही है उसको अब मत रहने देना भाई, उसकी अच्छे से तैयारी करो। ग्राम पंचायत के आठ से दस क्वेश्चन हो सकता है बारह क्वेश्चन भी पूछे गए हो, तो उसके ऊपर पूरा फोकस करो आप अब, ठीक है ना। तो इसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जो पढ़ने वाले जिन बच्चों ने पढ़ के पेपर दिया था उनके लिए बहुत फायदा है। अब की बार दोबारा से पढ़ के पेपर दो भाई, और अब की बार लीक होने के कम चांस उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि सरकार भी सख्त होगी भाई इस चीज़ पे। और सबसे बड़ा ड्राबैक यही रहा है होम डिस्ट्रिक्ट वाला। सोचा था हमने भी था कि होम डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा भाई, आसानी रहेगी बच्चों को पेपर देने में, लेकिन जुगाड़ू सिस्टम ज़्यादा हुआ है। तो कोई बात नहीं भाई, नौकरी के लिए अब ये सोच सकते हो, नौकरी के लिए दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जा सकते हो, नौकरी मिलने के बाद भी तो जाना पड़ेगा ना, तो पहले भी चले जाओ, कोई बात नहीं, लेकिन एक सिस्टम के हिसाब से पेपर हो तो अच्छा है, मज़ा है उस चीज़ का, ठीक है। तो दूसरी इसमें एक खुशखबरी क्या बात है, भारती जी ने एक सबसे अच्छी खुशखबरी दी आप लोगों के लिए कि जो बच्चे पहले नहीं पहुंच पाए थे वो भी एग्जाम को दे पाएंगे भाई। भाई काफ़ी बच्चों का तो बा, बाहर भी आया हुआ था, दूसरे स्टेट डिस्ट्रिक्ट में भी आया हुआ था, तो वो भी है ना, जो एब्सेंट स्टूडेंट्स थे ना, उनके लिए भी ये बेनिफिट रहेगा, वो अब की बार ग्राम सचिव का पेपर दोबारा से दे सकते हैं। तो सभी को ना एक गोल्डन चांस मिला है भाई। तो जो तैयारी करने वाले साथी है ना, अब की बार बिल्कुल भी मौका मत चूकना भाई, अपनी तैयारी को अभी से स्टार्ट कर दो बिना वेट किए कि दोबारा कब आएगा, कब एडमिट कार्ड मिलेंगे, उन सब चीज़ों पे ज़्यादा फोकस मत करो, अपनी तैयारी पे फोकस करो भाई। तो यही दो मेन बातें थी भाई ध्यान देने वाली, कि एक तो नए सिरे से एग्जाम जो परीक्षा का शेड्यूल जारी होगा, और जो साथी नहीं पहुंच पाए थे किसी कारणवश या जिन्होंने एग्जाम को नहीं दिया था उनको दोबारा से मौका मिल गया है भाई। और जो पढ़ने वाले बच्चे उनको घबराने की जरूरत नहीं है, वो तो दोबारा भी दे देंगे और मेहनत करके दो भाई। दिक्कत तो उनकी हुई है जो पैसे तैयार किए बैठे हुए थे, पंद्रह पंद्रह लाख बीस बीस लाख रुपए जो मांगने वाले थे, और उन जिन्होंने पैसे दे दिए उनके पैसे फंस गए, उनके पैसे भी नहीं निकलने वाले। ये भी एक बात अच्छी रहेगी, इससे क्या होगा कि उनके ऊपर भी एक अच्छी चोट है। तो दोस्तों बिल्कुल बिना घबराए अपनी भाई दोबारा से तैयारी स्टार्ट कर दो। तो आज की इस वीडियो में यही सबसे अच्छी इन्फॉर्मेशन थी। और एक है ना, एक हमारे नोटिस चल रहा है फेसबुक के ऊपर भी और ग्रुपों में भी कि भी जो ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा ग्राम सचिव का, या कौन से एग्ज़ाम ऑनलाइन होंगे, उसके लिए भी वीडियो वीडियो अपलोड कर दी गई है दोस्तों। आप, मैं उसका लिंक भी आपको इसके डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उसमें भी जाकर आप देख सकते हो कि कौन से एग्ज़ाम ऑनलाइन होंगे और ग्राम सचिव का होगा या नहीं होगा, वो सारी बातें उसके अंदर डिस्कस करने वाला हूं दोस्तों। तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उसका लिंक ले सकते हैं। तो साथियों, आज की इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन थी आप लोगों के लिए। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और दोस्तों, आगे भी अगर इस प्रकार की अपडेट्स आते हैं HSSC और एसएससी या रेलवे के एग्जाम्स को लेकर, अगर कोई भी ऐसी न्यू बिग अपडेट्स आते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आप लोगों तक सबसे पहले हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच सके। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।